हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। अगर आपको भी मेरी तरह पराठे खाना पसंद है तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। आलूओं को हमने पहले ही उबाल कर ठंडा कर लिया है। आलू ठंडा रहेगा तब आपके पराठे फटेंगे नहीं। अब आलूओं को हम मैश कर लेंगे। आप चाहें तो कटोरी से भी मैश कर सकते हैं, पर हमने इसको हाथ से ही ऐसे मैश कर लिया है। मसालों में हमने लिया है लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहें तो हरी मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन हमने हरी मिर्च नहीं लिया है। कटा हुआ प्याज, हरी धनिया, नमक स्वादानुसार। मसालों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आटा हमने पहले ही गूँथ लिया है। हम आपको दो तरीके से पराठे को भर कर दिखाएंगे। आपको जो भी तरीका आसान लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं। आटे की एक लोई हमने तोड़ ली है। अब हम इसको हाथ से ऐसे अंदर की ओर एक गड्ढा बनाएंगे। हाथ से ऐसे दबाते हुए ये हमारा गड्ढा बन गया है। अब हम इसमें एक चम्मच मसाला भरेंगे। और आलूओं को अंदर की ओर दबाते हुए इसको बंद कर देंगे। ये देखिए, ये बहुत आसान तरीका है। हम इसको ऐसे बंद करके रख देंगे। ये दूसरा तरीका, एक लोई लेंगे, इसमें हम सूखा आटा लगाकर इसको थोड़ा सा बेल लेंगे। अब हम इसमें आलूओं को भर लेंगे। दोनों में से कोई भी तरीका जो आपको पसंद आए, जो आपको आसान लगे, आप बना सकते हैं। दोनों ही आसान हैं। आलूओं को अंदर की ओर दबाते हुए इसको भी बंद कर देंगे। एक्स्ट्रा आटा को हम ऐसे तोड़ देंगे। अब हम इसको गोल करके पराठे को बेल लेंगे। इसमें हम पहले थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे। पराठे को हमको बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है। इसको रोटी और पूड़ी की तरह बिल्कुल भी नहीं बेलना है। आराम आराम से बेलेंगे तब हमारे पराठे कहीं से भी फटेंगे नहीं। ये देखिए, हमने पराठे को बेल लिया, हमारा पराठा कहीं से भी नहीं फटा है। अब हम पराठे को सेक लेंगे।
तवा हमारा गर्म हो चुका है। तवे पे हमने तेल लगा लिया है। पराठे को डाल दिया। पराठे को हम पलट लेंगे। दूसरी तरफ भी हम तेल लगा लेंगे। पराठे को हम दोनों तरफ से उलट पलट कर सुनहरा होने तक सेंक लेंगे। पराठे को तो आप किसी के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको दही के साथ खाएंगे तो आपको बहुत टेस्टी लगेगा। हमने पराठे को सेंक लिया है। आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप आसानी से देख पाएँ। Thank you, thanks for watching, bye bye.